स्वतंत्र भारत में राजनीति। आज हम एक नए प्रकरण, स्वतंत्र पार्टी का अध्ययन करेंगे। हम जानते हैं कि भारत में आज़ादी से पूर्व और आज़ादी के बाद कई दलों का गठन हुआ। उनमें से एक पार्टी जो स्वतंत्र पार्टी थी, उसका गठन वर्ष उन्नीस सौ उनसाठ में हुआ था। इस पार्टी का गठन सी राजगोपालचारी के द्वारा किया गया था। इस पार्टी में K M Munshi, N G Ranga और मीनू मसानी जैसे पुराने कांग्रेसी नेता थे। स्वतंत्र पार्टी के गठन के पीछे जो उनका मुख्य उद्देश्य था, वो यह था कि यह जो सरकार की समाजवादी व्यवस्था थी, उसे बदलना चाहते थे और सरकार की व्यवस्था में स्वतंत्रता के समर्थक थे। आज हम स्वतंत्र पार्टी का विस्तृत अध्ययन करेंगे। स्वतंत्र पार्टी स्वतंत्र पार्टी की स्थापना। जब हम स्वतंत्र पार्टी की स्थापना की बात करते हैं, वर्ष उन्नीस सौ उनसाठ में सी राजगोपालचारी, जिन्हें हम चक्रवर्ती राजगोपालचारी भी कहते हैं, के द्वारा की गई थी। इस पार्टी में K M Munshi, N G Ranga और मीनू मसानी जैसे पुराने कांग्रेसी नेता थे। हम जानते हैं कि कांग्रेस पार्टी देश की सबसे पुरानी पार्टी है। इसकी स्थापना अठारह सौ पिचासी ईस्वी में हुई थी। अपने प्रारंभिक दौर पर यह राजनीतिक पार्टी नहीं थी, लेकिन बीसवीं सदी के आरंभ में इसने राज, राजनीतिक स्वरूप धारण किया और देश में एक नई व्यवस्था के लिए काम करना शुरू किया। इसमें कई दिग्गज नेता थे और इन दिग्गज नेताओं में बाद के वर्षों में अपनी पार्टी बनाई, जिसमें सी राजगोपालचारी को भी ले सकते हैं। इन्होंने वर्ष उन्नीस सौ उनसाठ में स्वतंत्र पार्टी की नींव रखी। अब हम बात करते हैं स्वतंत्र पार्टी की विचारधारा की। जवाहरलाल नेहरू ने जब अपनी समाजवादी नीति चलाई थी, उस समाजवादी नीति के विरोध में ही इस पार्टी का गठन किया गया था। हम जानते हैं कि कांग्रेस ने अपने नागपुर अधिवेशन में जमीन की हदबंदी, खाद्यान्न के व्यापार, सरकारी अधिग्रहण और सहकारी खेती का प्रस्ताव पास किया था। उसके बाद स्वतंत्र पार्टी के जो संस्थापक थे सी राजगोपालचारी, वो इसके खिलाफ थे। उनका मानना था कि सरकार को अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में कम से कम हस्तक्षेप करना चाहिए और हो सके तो अर्थव्यवस्था को मुक्त अर्थव्यवस्था का रूप देना चाहिए। यानी कि जो स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक थे और समर्थक थे, उनका मानना था कि सरकार को अर्थव्यवस्था को ज़्यादा से ज़्यादा मुक्त या स्वतंत्र रखना चाहिए ताकि वह अच्छे ढंग से काम कर सकें। अब हम इस पार्टी की विशेषताओं की बात करते हैं। यह दल अर्थव्यवस्था में राजकीय हस्तक्षेप यानी कि सरकार के अनावश्यक हस्तक्षेप को रोकना चाहता है। यह दल केंद्रीकृत नियोजन यानी कि जो एक सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग है उसके खिलाफ है और राष्ट्रीयकरण और सार्वजनिक क्षेत्र की जो मौजूदगी है उसकी आलोचना करता है। यह दल आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग हैं उनके हितों के लिए जो सरकार कराधान करती है यानी कि टैक्स लगाती है उसके भी खिलाफ है। यह दल चाहता है कि निजी क्षेत्र को स्वतंत्रता दी जाए यानी कि प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा से ज़्यादा स्वतंत्रता दी जानी चाहिए।
यह दल कृषि में ज़मीन की हदबंदी, सहकारी खेती और खाद्यान्न के व्यापार पर जो सरकारी नियंत्रण है, उसके खिलाफ है और मांग करता है कि इन चीज़ों पर सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होना चाहिए। यह दल भारत की जो गुटनिरपेक्षता की नीति है और भारत का जो सोवियत संघ के साथ दोस्ताना व्यवहार है, उसकी आलोचना करता है। हम जानते हैं कि शीत युद्ध के दौरान या द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत ने गुटनिरपेक्षता की नीति अपनाई और भारत ने सोवियत संघ के साथ अपने दोस्ताना रिश्ते रखे, उसकी यह आलोचना करता है। यह दल चाहता है कि भारत को संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ मधुर संबंध रखने चाहिए। कहीं ना कहीं इस दल की विचारधारा पूंजीवाद से प्रभावित है और जो साम्यवादी विचारधारा जो सोवियत संघ की थी, उसके खिलाफ है। यह दल कहता है कि देश की समृद्धि अगर करनी है, देश को समृद्धशाली बनाना है, खुशहाल बनाना है तो इसके लिए हमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता देनी चाहिए। अर्थात देश में समृद्धि सिर्फ़ व्यक्तिगत स्वतंत्रता के ज़रिए ही आ सकती है। जब हम स्वतंत्र पार्टी के जनाधार की बात करते हैं, स्वतंत्र पार्टी ने देश की क्षेत्रीय पार्टियों के साथ मिलकर काम किया और भारत के कई हिस्सों में अपनी मौजूदगी दर्ज कराई। इस पार्टी के जनाधार के रूप में मुख्य रूप से जमींदार थे, राजा महाराजा थे, क्योंकि ये जो जमींदार और राजा महाराजा थे, ये भूमि सुधार कानूनों के खिलाफ थे और भूमि सुधार कानूनों से इनकी जो मिल्कियत थी और जो इनकी हैसियत थी, उनको खतरा मंडरा रहा था, इसलिए इन्होंने स्वतंत्र पार्टी को अपना समर्थन दिया। उद्योगपतियों और व्यवसायी वर्ग के लोगों ने जो राष्ट्रीयकरण हो रहा था, यानी कि नेशनलाइजेशन की प्रक्रिया चल रही थी और जो लाइसेंस नीति थी, उसके विरोध में भी स्वतंत्र पार्टी का समर्थन किया। वो चाहते थे कि जो सरकार अनावश्यक रूप से लाइसेंस की व्यवस्था कर रही है, वो नहीं होनी चाहिए और जो सरकार चीज़ों का राष्ट्रीयकरण कर रही है, उसको भी नहीं होना चाहिए। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जो जमींदार लोग थे, राजा महाराजा लोग थे, जो उद्योगपति थे, जो व्यवसायी वर्ग के लोग थे, उन्होंने स्वतंत्र पार्टी का समर्थन किया। अब हम बात करते हैं स्वतंत्र पार्टी के चुनावों में स्थित। स्वतंत्र पार्टी को जमींदारों, राजे महाराजे, उद्योगपतियों और व्यवसायी वर्ग का समर्थन था, लेकिन इसका अर्थ स्पष्ट था, इस पार्टी को बहुत कम लोगों का समर्थन था, यानी कि इस पार्टी का जो सामाजिक आधार था वो बड़ा संकुचित था। इसके पास पार्टी सदस्य के रूप में समर्पित काडर की कमी थी। उन्नीस सौ उनसाठ में जब इस पार्टी का गठन हुआ, उसके बाद जो भारत में लोकसभा के आम चुनाव हुए, वर्ष उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में और उन्नीस सौ इकहत्तर में जो लोकसभा के आम चुनाव हुए थे, उनमें इस पार्टी की स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। जब हम सीटों की बात करते हैं तो उन्नीस सौ बासठ के आम चुनाव में इस पार्टी को 18 सीटें मिली। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ का जो आम चुनाव हुआ उसमें चौवालीस सीटें मिली और वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर का जो आम चुनाव हुआ उसमें आठ सीटें मिली। अब हम बात करते हैं अभ्यास प्रश्न की। इस प्रकरण के अभ्यास प्रश्न है। पहला प्रश्न है, स्वतंत्र पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई? स्वतंत्र पार्टी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनसाठ में हुई। स्वतंत्र पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई? स्वतंत्र पार्टी की स्थापना सी राजगोपालचारी यानी कि चक्रवर्ती राजगोपालचारी के द्वारा की गई थी। तीसरा प्रश्न है, स्वतंत्र पार्टी के प्रमुख नेताओं के नाम बताइए। स्वतंत्र पार्टी के जो प्रमुख नेता थे उसमें C Rajagopalachari, K M Munshi, N G Ranga और मीनू मसानी जैसे पुराने नेता थे। चौथा प्रश्न है, स्वतंत्र पार्टी किस विचारधारा का समर्थन करती थी? स्वतंत्र पार्टी अर्थव्यवस्था में मुक्त अर्थव्यवस्था का समर्थन करती थी और चाहती थी कि अर्थव्यवस्था में सरकार का हस्तक्षेप कम से कम होना चाहिए। पांचवा प्रश्न है, स्वतंत्र पार्टी की मुख्य विशेषताओं को लिखिए। हम जानते हैं कि स्वतंत्र पार्टी अर्थव्यवस्था में मुक्त अर्थव्यवस्था की समर्थक थी। स्वतंत्र पार्टी भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति की आलोचना करती थी। वह सोवियत संघ के साथ जो दोस्ताना व्यवहार था उसका विरोध करती थी और यह पार्टी चाहती थी कि भारत को अमेरिका के साथ अपना दोस्ताना व्यवहार रखना चाहिए। यह पार्टी मानती थी कि भारत की समृद्धि तभी हो सकती है जब वह व्यक्तिगत स्वतंत्रता के सिद्धांत को अपनाए। छठा प्रश्न है, स्वतंत्र पार्टी को किन वर्गों के द्वारा समर्थन दिया गया? स्वतंत्र पार्टी को राजा महाराजे, जमींदार लोग, उद्योगपति, व्यवसायी लोगों के द्वारा समर्थन दिया गया, यानी कि इसका जो समर्थित वर्ग था वो बहुत कम था। चौथा प्रश्न है, स्वतंत्र पार्टी की वर्ष उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ सड़सठ और वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव में स्थिति कैसी रही? हम जानते हैं कि के नाम चुनाव में इस पार्टी को कुछ खास समर्थन नहीं मिला, बहुत कम सीटें प्राप्त हुई थी। आठवां प्रश्न है, स्वतंत्र पार्टी पर संक्षिप्त लेख लिखिए। आज के इस प्रकरण में हमने स्वतंत्र पार्टी की चुनावी स्थिति, स्वतंत्र पार्टी का जनाधार, स्वतंत्र पार्टी की विचारधारा और स्वतंत्र पार्टी के संस्थापकों की बात की। हम जानते हैं कि यह पार्टी कहीं ना कहीं पूंजीवादी विचारधारा को प्रोत्साहन दे रही थी और भारत में जो साम्यवादी या मिश्रित अर्थव्यवस्था थी उसकी विरोधी थी और सोवियत संघ के साथ जो भारत के दोस्ताना व्यवहार थे उनके भी खिलाफ थी। आज के प्रकरण में इतना ही। धन्यवाद।